बता दे मैं क्या करूँ मेगा अच्छा है अधीराथ मैरन पंटै निंदिया पूरी पढदीप का धर्शन हो रहा है कि नहीं? अब ये पंचम पे कोमल निशाद का कण है कोमल निशाद इस राग में विवादी के रूप में आप ले सकते हैं लेकिन कण मात्र ही यूज हुआ है इतना तो शास्त्री संगीत में भी ढील ले लेते हैं तो लाइट संगेंग में क्यों नहीं ले सकते हैं? अब ये क्या है? नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागात और विनन्दन आज आपके समक्ष मेगा छाय आदी राद का शास्त्री विवेचंत यहां दोस्तों हम सब जानते हैं ऐसी अनमोल रचना SD बर्मन साब की आज भी कायम है क्योंकि इसका अधार हमारा शास्त्री संगीत है ताल रुपक और राग पठदीब का अनमोल गजब का यह संगम आज आपके समक्ष में लेके आएं दोस्तों सर प्रत्म राग पठदीब के बारे में संक्षित जानकारी में आपको दूंगा उसके बाद हम इस रचना को समझेंगे लेक्चर पूरा देखेगा दोस्तों क्योंकि इतनी डिटेल्ड रूप में राग को गाने के साथ लिंक करकर जो विवेचना है जो एनलिसिस है वो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा तो चलिए शिरुवात करतें देखे राग पठदीब की जहां बात होती है this is Raag Bheem Palasi अब देखे नी को अगर मैं शुद्द करतो इसका मतलब इसका संप्रकर्तिक राग भीमपलाशी और भीमपलाशी के पास का राग पट दीप हुआ तो इस राग की जो रचना हुई है वह भीमपलाशी में नीशुद करने से हुई है पॉइंट नमबर वन इसका वादिस्वर दोस्तों पंचम है पंचम लगाने की एक कशिश रहती है इस राग को आप जबी भी लगाएंगे निशा गवापा गवापा नीधा पार मापा गवापा नीधा पार मापा गवापा नीधा पार मापा गवापा नीधा पार इस कारण से पंचमवादी समवादी शड़ज है इसका थाठ इसका दोस्तों काफी है धनाश्री अंग का ये राग है मैंने आपको रागांग पद्दती जब मैं बता रहा था उसमें मैंने धनाश्री अंग का जिक्रे किया था आगे काफी थाट से एक राग निकलती है धनाश्री और धनाश्री से धनाश्री अंग निकलता है और धनाश्री अंग से पांच रागे निकलती है तो धानी, भीमपलासी, हंसकिंकनी, प्रदीप की और ये एक राग पटदीप रागांग पदती का दोस्तों बोल बाला है लगते हैं रे और धा को मैं वर्जित करता हूं उतर तर टाइम सातो स्वर लगते हैं सानी धपा मागरेशा इस कारण से इसकी जाती और अब संपून है सिरफ एक ही स्वर दोस्तों कोमल एस में कोमल कंधार ठीक है मतलब एक ही विक्रित स्वर इस रागम तो ये कुछ संचिप जानकारी ये हमारा बेस हो गया इस गाने को समझने के लिए तो देखिए आप अब इस रचना की तरफ मैं आपको लेके चलता हूँ तो देखिए जो रचना है वो सम से उठती है रूपक ताल में निबद है इसका जो पिछ है लताजी का वो सी शार्प माइनर है मतलब पहला काला और उसी से मैं आपको ये रचना बता रहा हूँ वादी सुर क्या बता है पंचम उसी की पुना वृत्ती उसकी इंपोर्टेंस देखिए मामा पापा पामा पागा मामा पार्णी पापा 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 वापस मेघा चाय अधीरा बैरन बन गई निंदिया बता दे मैं क्या करूँ मेघा चाय अधीरा बैरन बन गई निंदिया आप देखिया आप निनी सासा निसा निपगा अभी है पागा गामा पापा निदा पामा पागा ये सारा दना श्री यांगे मेघा चाय अधीरा बता दे मैं क्या करूँ मेघा चाय अधीरा बैरन बन गई निंदिया मेघा चाय अधीरा बैरन बन गई निंदिया मामा पापा पामा पागा मामा पाणि पापा पापा बता दे मैं क्या करूँ मेघा चाय अधीरा बैरन बन गई निंदिया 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 अंत्रा है इसका जैसे कि हर गाने में हमें देखने का मिलती है यह चीज यह की स्वार है रे, सा और नी इसके बाद लगते हैं यह मुर्की है थोड़ी सी मेजर बनता है हवा लागे शूल जैसी ताना मारे चुनरिया सा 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 सार सनी दनी नी सा तो एक बार वापस दोस्तों मैं आपको गा के बताता हूँ सब के आंगन दिया चले रे मोरे आंगन चिया हवा लागे शूल जैसी ताना मारे चुनरिया आई है आसो की बाराद बैरन पंगई नि दिया आप देखो आप पूरी पढ़ दीप का दर्शन हो रहा है कि नी अब यह पंचम पे कोमल निशाद का कन है कोमल निशाद इस राग में विवादी के रूप में आप ले सकते हैं लेकिन कन मात्र ही यूज हुआ है इतना तो शास्त्री संगीत में भी धील ले ले लेते हैं तो लाइट सेंगिंग में क्यों नहीं ले सकते मामा पा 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 मापा अभी क्या है निपा है ना निपागा मामा पा निपा पा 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 तो आई है आसों की बारा बैरन बन गई निदियां बता दे मैं क्या करूं मेगा च्छाए आधिरा बैरन बन गई निदियां ये पहला अंत्रा दूसरा अंत्रा अभी सेम है दोस्तों स्वर माली का सेम है लेरिक सलाग इससे पहले देखिए दोस्तों एक आलाप आता है आ आ आ आ गार मगसा आ आ आ आ आ गार मगसा रूठ गए रे सपने सारे तूट गए रे आशा नैन बहेरे गंगा मोरे फिर भी मन है गागा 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 रे रिगरे री सा नी सा वापस देखिए रूठ गए रे सबने सारे तूट गए रे आशा नैन बहे रे गंगा मोरे फिर भी मन है प्यासा किसे कहों रे मन की बाद बैरन पंगल निंदिया तो मामा पापा पापा मापा पागा मामा पापा नी पापा पापा नी नी साजा नी सानि पागा एक बर अंत्रा और संपूर्ण गाना एक बर मैं आपको ताल में पिरो के बताता हूँ तिन तिन ना धी ना धी ना देखिए रूपक पर मैंने लेक्चर बनाया है अलंकार जरूर शीख लिए जगा अगर आपको ताल सीखनी है भीम पलासी पर आधारित गाने ये जरूर देख लीजेगा सबके मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये हैं रिलेटेड लेक्चर जरूर देखा कीजे दोस्तों इससे आपको प्रेजेंटेड लेक्चर और अच्छे से मामा पापा पामा पागा मामा पा नी पापा पापा बता दे मैं क्या करूं रिडिनेसासा नी सा नि पगा मेगा च्छायादेरा बैरन पंक ये ने दी या बैरन पंक ये ने दी या तो यह मेरा प्रियास था दोस्तों कि राक पढ़ दीप और रुपक का यह शंगम मेगा छायादी रात और राक को लिंक करते वे आपको बताना लेक्चर कैसा लगा जरूर बताईएगा और अगर आपको मेरा Bollywood Singing वैच जोइन करना है इस प्रकार के गीत मैं हर सेशन में लेता रहता हूँ दोस्तों हर सेशन में नया गीत लेता हूँ संडे सुबह साड़े गैरा बजे क्लास रहती है वो जोइन कर सकते हैं इसके साथ साथ राख संगीत अगर आपको सीखना है राख संगीत का मेरा अलग से बैच चल रहा है जरूर जोइन कीजेगा संगीत को शुरवात से सीखना है दोस्तों तो ये वाला बैच भी आप जोइन कर सकते हैं ए भी सीडी करके है वेनेस डिसोबें नौ बजे ओम शांति